नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 9 जनवरी 2021 के daily current affairs burning news discussion में आपका स्वागत है। पहली न्यूज जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं वो है growth silver lining but food inflation में भी डार्क क्लाउड। यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, देखिए यहाँ पे तीन चार आपको ये एस्टिमेट्स के फिगर्स दिए जा रहे हैं। 4 दिसंबर को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का एस्टिमेट आया था, जिसने ये बताया कि 2020-21 में इंडिया की जो जीडीपी की ग्रोथ होने वाली थी वो पहले क्या बोला आरबीआई ने कि 9.5% नीचे आएगी, बाद में आरबीआई ने चेंज करके बोला कि 7.5% नीचे जाएगी। अभी दो दिन पहले नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस की जो करंट फिस्कल जीडीपी ग्रोथ के एडवांस एस्टिमेट्स आए हैं, उन्होंने क्या बोला है कि ग्रोथ कितना नीचे जाएगी, 7.7% नीचे जाएगी। उसमें भी जो सरकार सब्सिडी देती है अगर आप उसको हटा दो तो केवल 7.2% नीचे जाएगी ग्रोथ को। कुल मिला के यहाँ पे ये जो नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के जो एडवांस एस्टिमेट्स आए हैं इनमें क्या प्रॉब्लम्स हैं, इसके लिए आज एक बहुत ही अच्छा एडिटोरियल आया है द हिंदू में, जिसको मैंने अपने एडिटोरियल डिस्कशन में डिस्कस किया है। तो आप एक बार उसको जरूर देख लीजिए जाके, तो आपको पता चलेगा कि नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस का ये जो एडवांस एस्टिमेट्स है इसमें क्या-क्या फ्लॉज हैं। तो कुल मिला के यहाँ पे एक अच्छी पिक्चर देखने को मिल रही है, at least going by the calculations of RBI and National Statistics Office, एक अच्छी कैलकुलेशन देखने को मिल रही है। कैलकुलेशन क्या देखने को मिल रही है कि शुरू में जितना ज्यादा ये सोचने में मिला था कि हमारी इकोनॉमी नीचे जाएगी, उतनी ज्यादा शायद ना जाए, थोड़ा कम नीचे जाए। उसके बाद यहां पे कुछ और चीजें बताई जा रही हैं। इन ऑफिशियल एस्टिमेट्स के साथ परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स के फिगर्स को अगर देखा जाए, इलेक्ट्रिसिटी और फ्यूल कंजम्पशन के फिगर्स को देखा जाए, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स के कलेक्शन को देखा जाए, रिसेंट मंथ्स में जो जीएसटी कलेक्शन है वो भी बढ़ा है, गूगल मोबिलिटी इंडेक्स को देखिए, तो इन सब चीजों से एक चीज कंफर्म होती है कि जिस हिसाब की शुरुआत में निगेटिव ग्रोथ प्रेडिक्ट की गई थी कोविड नाइनटीन में, उतनी खतरनाक निगेटिव ग्रोथ नहीं हो रही है लॉकडाउन की वजह से। लेकिन एक चीज के ऊपर प्रॉब्लम आ रहा है, वो है food inflation. Food inflation, food price hike, उसके बाद फूड प्राइस इंडेक्स, कहीं ना कहीं ये जो और रिसेंटली जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की जो फूड प्राइस इंडेक्स की रिपोर्ट निकल के आ रही है, यहां से एक चीज पता चल रही है कि इंटरनेशनल मार्केट में और इंडियन मार्केट में जो फूड इन्फ्लेशन है वो बहुत तेजी से बढ़ रहा है। अगर आप एनओएसओ के एडवांस एस्टिमेट्स की बात करिए तो पहले क्वार्टर में अप्रैल टू सितंबर 2020-21 में जो इकोनॉमी नीचे गई थी वो 14.9% नीचे गई थी, और सेकेंड क्वार्टर, सॉरी थर्ड और फोर्थ क्वार्टर में, फर्स्ट और सेकेंड क्वार्टर में 14.9% से जीडीपी गिरी, थर्ड और फोर्थ क्वार्टर में 0.3% से जीडीपी बढ़ सकती है। लेकिन फूड इन्फ्लेशन हर चीज को बेकार कर रहा है। यहां पे बात यह है कि फूड इन्फ्लेशन भी बढ़ रहा है और ओवरऑल इन्फ्लेशन भी बढ़ रहा है, और फूड इन्फ्लेशन केवल इंडिया में नहीं बढ़ रहा है, दुनिया में भी बढ़ रहा है। क्योंकि UN food and agriculture organisation का जो फूड प्राइस इंडेक्स निकला है अभी के लिए रिसेंटली, वो ये बताता है कि जो इंडेक्स है वो 107.5 पे है। फ़ूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का जो फ़ूड प्राइस इंडेक्स निकलता है उसका बेस ईयर है 2014-16 और 100 इसका बेसिक फिगर है। तो 100 के हिसाब से ये 107.5 पे पहुँच गया है। नवंबर 2014 से सबसे ज्यादा है, लेकिन 2011 से बहुत कम है। 2011 में फ़ूड इन्फ्लेशन रिकॉर्ड हाइट्स पे था। तो इंडिया में फ़ूड इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, ओवरऑल इन्फ्लेशन भी बढ़ रहा है। जो सीपीआई फिगर था वो 7.6 से 7.7 परसेंट पे था, जबकि आरबीआई का टारगेट होता है 4 प्लस माइनस टू परसेंट, यानी 2 परसेंट से 6 परसेंट के बीच में इन्फ्लेशन होना चाहिए और बेंचमार्क सीपीआई इन्फ्लेशन लगभग 7.6 परसेंट या 7.7 परसेंट पे। तो ओवरऑल जो सरकार का एकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी स्टैंड है इसको मेंटेन कर पाना ही मुश्किल हो रहा है। और सरकार इंटरेस्ट रेट कट करे ये तो पॉसिबिलिटी नहीं है। इंटरेस्ट रेट कट करने से क्या होगा? ये रेपो रेट कम हो जाएगा। रेपो रेट कम होने से क्या होगा? आरबीआई कम इंटरेस्ट रेट पे बैंकों को पैसा देगी, बैंकें कम इंटरेस्ट रेट पे लोगों को पैसा देंगी, लोगों की जेब में ज्यादा पैसा आएगा, लोग ज्यादा खर्चा करेंगे, इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ेगी, बट उसके साथ साथ इन्फ्लेशन भी बढ़ेगा। और इन्फ्लेशन ऑलरेडी हाई चल रहा है, तो सरकार इंटरेस्ट रेट को कट नहीं कर सकती, चीप मॉनेटरी पॉलिसी लेके नहीं आ सकती। इनफैक्ट सरकार अभी के लिए जो अकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी लेके चल रही है, यानी कहीं ना कहीं सरकार ने ऑलरेडी इंटरेस्ट रेट कम कर रखे हैं, उसको भी लॉन्ग टर्म में मेंटेन करना सरकार के लिए मुश्किल हो रहा है, क्योंकि इन्फ्लेशन इकोनॉमी में बहुत तेजी से बढ़ रहा है, महँगाई बहुत तेजी से बढ़ रही है। तो सरकार के सामने चैलेंजेस बहुत अलग अलग प्रकार से निकल के आ रहे हैं। जनरल स्टडीज पेपर थ्री में Indian economies and issues relating to planning, mobilisation of resources, growth, development and employment में ये चीज आपको काम आएगी। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन, अगर आपने दोस्तों अब तक इस वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो बिल्कुल कर दीजिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए मैं ऑलमोस्ट आपका सिलेबस फ्री में कवर करवा रहा हूँ, तो मुझे हेल्प करने के लिए आप ज्वाइन बटन दबा के चैनल के मेंबर ही बन सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपकी जेन्युइन डाउट्स का जवाब दूँगा। Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। नेक्स्ट न्यूज है, LET commander gets five year jail for terror financing. Zakir ur Rahman Lakhvi, ये नाम बहुत फेमस है, लश्कर तैयबा का ऑपरेशंस कमांडर। जब इंडिया में मुंबई अटैक्स हुए थे उस समय पे पाकिस्तान में बैठ के ये इस ऑपरेशन को माइंड मास्टरमाइंड कर रहा था और कहीं ना कहीं इसने ट्रेनिंग भी करी थी उन आतंकवादियों की जिन्होंने इंडिया में आके बवाल मचाया था। तो ये जो लश्कर तैयबा का ऑपरेशंस कमांडर है जकीर रहमान लखवी, इसको पांच साल की जेल की सजा सुनाई है पाकिस्तान की एंटी टेररिज्म कोर्ट ने। बहुत लंबे समय से इसके ऊपर एक केस चल रहा है, केस में कुछ होता नहीं है, अपना खुलेआम घूमता रहता है, ठीक है। इंटरनेशनल प्रेशर बहुत है इस्लामाबाद के ऊपर कि भाई आपकी कंट्री में जो टेररिस्ट खुलेआम घूम रहे हैं इनके खिलाफ कुछ करिए। तो एंटी टेररिज्म कोर्ट के लाहौर जज एजाज अहमद बटार ने इसको पांच साल का रिगरस इंप्रिजनमेंट सुनाया है और एक लाख पाकिस्तानी रुपीस का फाइन भी लगाया है। एक लाख पाकिस्तानी रुपीस छह सौ बीस डॉलर्स होते हैं, ये इनके लिए एक पीनट अकाउंट है। अब बात यहां पे यह है कि भाई यूएस ने लखवी के अरेस्ट को तारीफ की थी लास्ट वीक और ये बोला था कि आप लखवी को अगर ट्राई कर रहे हो तो मुंबई अटैक्स के लिए भी ट्राई करिए।
एफएटीएफ में ग्रे लिस्ट हो रखा है पाकिस्तान और उसको कहीं ना कहीं ग्रे लिस्ट से निकलना है। अभी रिसेंटली यहाँ पे इंडिया की तरफ से क्या स्टेटमेंट आया? इंडिया की तरफ से स्टेटमेंट आया है कि भाई जनवरी में Asia Pacific joint group of FATF की मीटिंग होने वाली है, फरवरी 2021 में एफएटीएफ का प्लेनरी मीटिंग होने वाली है, जहां पे इस बात पर डिसीजन लिया जाएगा कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से ब्लैक लिस्ट में लेके जाना है या ग्रे लिस्ट से बाहर निकाल के नॉर्मल लिस्ट में ले आना है। इंडिया साफ साफ ये बोल रहा है कि इतने लंबे समय से, सालों से, 15 साल से ज्यादा बीत चुके हैं मुंबई टेरर अटैक्स को, अब तक कुछ नहीं किया गया है इन लोगों के अगेंस्ट। और जब मीटिंग होने वाली होती है एफएटीएफ की, तब पाकिस्तान की सरकार इनको अरेस्ट करने लगती है, जेल में डालने लगती है। तो ये जो पोजीशन है ना पाकिस्तान की, ये फार्सिसल है। एक्चुअली में इंडिया ये बोल रहा है कि पाकिस्तान टेररिस्ट के अगेंस्ट कुछ नहीं करना चाहता, ये बात बिल्कुल सही है। टेररिस्ट लीडर्स वहां पे खुलेआम घुमा करते हैं, बस पाकिस्तान के ऊपर जब प्रेशर आता है तो थोड़े बहुत एक्शंस लेके दुनिया को खुश कर दिया जाता है ताकि ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान बाहर निकल जाए। जनरल स्टडीज पेपर 3 में security challenges and their management in border areas, terrorism, इसमें काम आएगा। जनरल स्टडीज पेपर 2 में effect of policies and politics of developed and developing countries on India's interest में चीज आपको काम आएगी। इंटर रिलेशन, इंटरनेशनल रिलेशंस में ये चीज आपको काम आएगी। फिर आपको पता है कि इंडिया में दो वैक्सीन्स को इमरजेंसी यूज अप्रूवल मिल गया है। एक है आपकी कोविशील्ड एस्ट्राजेनेका की, जिसको ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर डेवलप किया गया है। एक है आपकी कोवैक्सीन, जिसको भारत बायोटेक नाम की कंपनी ने डेवलप किया। अब ऑब्वियस सी बात है, इन वैक्सीन को पूरे इंडिया में आपको ट्रांसफर करना है, देश विदेश में भेजना है, हर जगह पे इन वैक्सीन का कंजम्पशन होगा। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर आप देश विदेश में भेजोगे तो शिप से तो भेजोगे नहीं, फ्लाइटों से ही जाएगा। अगर अहमदाबाद से वैक्सीन तमिलनाडु जानी है तो फ्लाइट से जाएगी। तो यहां पे एविएशन रेगुलेटर डीजीसीए आ रहा है, directorate general of civil aviation. इनका यह बोलना है कि ये जो वैक्सीन्स हैं इनको Dry Ice में पैक किया जाता है। अब यहां पे सबसे पहले समझना होगा कि Dry Ice क्या होती है। Dry ice is basically solid form of carbon dioxide, और Dry Ice को एक कूलिंग एजेंट की तरह इस्तेमाल किया जाता है। इसको बहुत तरीके की चीजों में इस्तेमाल किया जाता है। इसको थिएटर में जो फॉग मशीन्स लगती है, जो हाईफाई टाइप के थिएटर्स होते हैं ना, जो three D four D effect देते हैं, जहां पे पानी आपके ऊपर से आ रहा है, फॉग उठ रहा है, तो जबरदस्त इफेक्ट देने के लिए वहां पे फॉग मशीन्स की तरह इसको लगा दिया जाता है। Dry Ice किसी भी चीज के टेम्परेचर को बहुत कम रख सकती है, तो फ्रोजन फूड्स को प्रिजर्व करने के लिए ओवरऑल जहां पे मैकेनिकली आप टेम्परेचर को नहीं गिरा सकते, मैकेनिकली आप कूल नहीं कर सकते, वहां पे Dry Ice का प्रयोग किया जाता है। ये जो Dry Ice सब्लिमेट्स होते हैं minus seventy eight point five degree centigrade पे होते हैं, अर्थ एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे। अब बात यहां पे यह है कि अगर ओपन इलाके में Dry Ice को आप खुला छोड़ दो तो वो Dry Ice carbon dioxide में कन्वर्ट होके हवा में घुल जाएगी, कोई बात नहीं।
थोड़ा बहुत मॉइस्चर आपको बनता हुआ दिखेगा, क्योंकि जो एक तो ऑब्वियस सी बात है वो Dry Ice अपने आप वो कार्बन डाइऑक्साइड में बदल रही होगी, तो आसपास की जो हवा होगी, जो मॉइस्चर होगा वो ठंडी की वजह से थोड़ा हो सकता है कंडेंसेट हो जाए, वो सब ठीक है। लेकिन अगर किसी इनक्लोज्ड स्टेट में, किसी कन्फाइंड लोकेशन में ये Dry Ice पिघल के कार्बन डाइऑक्साइड बन जाती है और ह्यूमंस के अंदर पहुँच जाती है, तो हाइपर कैपनिया की सिचुएशन बन सकती है। हाइपर कैपनिया कि मतलब एक ह्यूमन के ब्लड में excessive amounts of carbon dioxide आ जाए तो इसको बुलाता है हाइपर कैपनिया। अब आप सोचिए, अगर आप कोविड नाइनटीन की वैक्सीन्स को Dry Ice में पैक करके फ्लाइट से एक जगह से दूसरी जगह लेके जा रहे हो और ये वैक्सीन को पैक करने वाला जो Dry Ice का कंटेनर है वो उस जगह पे रखा हुआ है जहाँ पे पैसेंजर्स बैठते हैं फ्लाइट में, तो ऑटोमेटिकली पैसेंजर्स खतरे में आ जाएँगे। क्योंकि जैसे ही इस Dry Ice का टेम्परेचर माइनस सेवेंटी एट डिग्री से ऊपर जाएगा ये पिघलने लगेगी नॉर्मल। और चूँकि प्लेन के कैबिन के अंदर नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर ही होता है, चूँकि पैसेंजर्स बैठे होते हैं, आर्टिफिशियल नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर बनाया गया होता है, और ये पिघलने लगी तो उस प्लेन के इनक्लोज्ड एनवायरनमेंट में excessive levels of carbon dioxide आ जाएगा, जो कि हाइपर कैपनिया कॉज कर सकता है, क्योंकि वहाँ पे पैसेंजर्स हवा तो ब्रीद ही कर रहे हैं ना, तो उसके साथ साथ वो एक्सेस कार्बन डाइऑक्साइड भी ब्रीथ कर जाएँगे। इसीलिए Dry Ice को डेंजरस गुड्स की कैटेगरी में लेके आ रखा है इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन। एक लिमिट से ज्यादा आप Dry Ice पैसेंजर के केबिन में लेके नहीं जा सकते। तो यहाँ पे directorate general of civil aviation ने साफ-साफ इंस्ट्रक्शंस इशू किए हैं कि भैया फ्लाइट्स के अंदर जहाँ पे कोविड की वैक्सीन को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर किया जा रहा है, वहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड डिटेक्टर्स लगे होने चाहिए, लोगों को पता चलता रहे कि क्या भाई कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल बढ़ रहा है, ठीक है भाई। उसके बाद टाइमली और रिलायबल डिटेक्शन होना चाहिए कार्बन डाइऑक्साइड का। कोविड नाइनटीन की वैक्सीन को अगर Dry Ice में पैक करके पैसेंजर के कैबिन में लेके आया जा रहा है तो एक अपर लिमिट होनी चाहिए कि मैक्सिमम इतनी Dry Ice आप इतने इलाके में रख सकते हो, इससे ज्यादा नहीं रख सकते हो। ओवरऑल पैसेंजर्स की सेफ्टी का ध्यान रखना है। यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके ऊपर फिक्स की गई है? जो फ्लाइट ऑपरेटर्स हैं। तो जो भी फ्लाइट है, Go Air, IndiGo, SpiceJet, Air Asia, ये भाई अपने केबिन में इस बात को इंश्योर करेंगे कि डिटेक्टर लगे हो कार्बन डाइऑक्साइड की, जिससे पता चलता रहे कि कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल कितना है। Dry Ice एक लिमिट तक ही होनी चाहिए कि मान लीजिए उतनी Dry Ice पिघल भी जाती है, हवा में आ भी जाती है, तो लोगों को ज्यादा नुकसान ना पहुँचे, और कोविड की वैक्सीन को तो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करना ही है। समझ गए भाई? अभी के लिए दो वैक्सीन का अप्रूवल मिला है, वो मैं आपको बता ही चुका हूँ, कोविशील्ड और Bharat Biotech. General studies paper two में issues relating to development and management of social sector services, health में ये चीज आपको काम आएगी। Government policies and intervention for development in various sectors, DCGA का जो इंटरवेंशन है, इसमें ये चीज आपको काम आएगी। फिर यहाँ पे national board for wild life ने एक एडवाइजरी इशू की है, जिसको बोला गया advisory for human wildlife conflict management.
क्या बोला है national board for wild life ने? इस एडवाइजरी में ग्राम पंचायत को एम्पावर किया गया है कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर वो प्रॉब्लमेटिक वाइल्ड एनिमल से कैसे जूझें। गाँव के इलाके में जो लोग रहते हैं, अक्सर कर क्या होता है कि जो जंगली जानवर होते हैं वो आके इनकी फसल तबाह कर देते हैं, इनके बच्चों को उठा लेते हैं, मार देते हैं। इस तरीके का जो मैन और एनिमल कॉन्फ्लिक्ट है वो आज की डेट में बढ़ गया है। उसके लिए ह्यूमंस ही रिस्पॉन्सिबल है। हमने इस हद तक एंथ्रोपोजेनिक प्रेशर्स को बढ़ा दिया है कि इन जानवरों के जो नेटिव हैबिटेट्स थे हमने उनको डिस्ट्रॉय किया, हम उसमें घुसे, तो ऑब्वियसली बात है ये जानवर हमारे नेटिव हैबिटेट्स में घुस रहे हैं। तो यहाँ पे इस एडवाइजरी के चलते कुछ चीजें इशू की गई हैं, जैसे कि for example national board for wild life ने किसानों को क्या बोला है कि अगर आपकी क्रॉप को कोई जानवर आके तबाह कर देता है तो आप कंपनसेशन मांग सकते हैं प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंदर। अगर ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट के चलते आपके खेतों का, खलियानों को नुकसान पहुंचा है। फिर इंटर डिपार्टमेंटल कमिटीज हैं जो स्टेट लेवल पे, लोकल लेवल पे, ये अर्ली वार्निंग सिस्टम्स इशू करेंगी कि कौन सा जानवर कब खेतों के पास आ रहा है ताकि उसको जाने से रोका जा सके। टोल फ्री नंबर्स अवेलेबल होंगे ताकि अगर किसान को इमरजेंसी बेसिस पे अगर अथॉरिटीज की मदद हो तो अथॉरिटीज वहां पे पहुंच सकें। यहाँ पे national board for wild life ने एक और जानवर को क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पेशीज में जोड़ा है, उसका नाम है caracal. अब जो टोटल नंबर ऑफ जानवर हैं क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पेशीज जो कि मेंटेन करती है national board for wild life, उसके अंदर 22 नंबर हो चुका है इनका। Caracal एक मीडियम साइज वाइल्ड कैट है। राइट साइड के फिगर में आपको caracal यहाँ पे नजर आ रहा है। आपको एक प्रोग्राम का नाम बताता हूं, एक सेंट्रली फंडेड स्कीम है जिसका नाम है integrated development of wild habitats. Integrated development of wild habitats को 2009 में शुरू किया गया था। इसके अंदर तीन अलग-अलग स्कीम आती है। एक है सपोर्ट टू प्रोटेक्टेड एरियाज, एक है protection of wild life outside protected areas, एक है recovery programme for critically endangered species. Recovery programme for critically endangered species के अंदर कौन-कौन सी स्पेशीज आती हैं? टोटल 22 स्पेशीज हैं। पहली स्नो लियोपार्ड, दूसरी बस्टर्ड इंक्लूडिंग फ्लोरिकस, तीसरी सॉल्फिन्स, चौथा हंगुल, पांचवा नीलगिर ताहिर, छठा मेरीन टर्टल्स, सातवां एडिबल नेस्ट स्विफ्टलेट, आठवां ड्यूगोंग्स, नवा एशियन वाइल्ड बफेलो, दसवां मणिपुर ब्रो एंटलर डियर, ग्यारहवां निकोबार मेगापोड, बारहवां वेल्चर्स, तेरहवां मालाबार सिवेट, चौदहवां एशियाटिक लॉयंस, पंद्रहवां इंडियन राइनोसेरोस, सोलहवां स्वयं डियर, अठारहवां जर्डन्स कोर्सस, उन्नीसवां नॉर्दर्न रिवर टेरापिन, बीसवां क्लाउडेड लियोपार्ड, इक्कीसवां अरेबियन सी हम्पबैक व्हेल, बाईसवां रेड पांडा और अब इसमें caracal भी आ गया है। जनरल स्टडीज पेपर 2-3 में बायोडाइवर्सिटी एनवायरनमेंट में ये चीज आपको काम आएगी। फिर अगली न्यूज, ट्रंप के ट्विटर अकाउंट को परमानेंटली बैन कर दिया गया। कल ही मैंने आपके लिए एक वीडियो बनाई है जहां पे मैंने पूरा कैपिटल हिल सीज समझाया आपको। मैंने बताया है कि कैपिटल हिल सीज के दौरान क्या हुआ, ये है उस वीडियो का thumbnail US Capitol Hill siege, जिसको मेरे नाम के साथ यूट्यूब में सर्च मारी आपको ये वीडियो मिल जाएगी। किस हिसाब से ये इवेंट शुरू हुए, कैसे इन प्रोटेस्टर्स को उकसाया गया, कैसे प्रोटेस्टर्स उकस के पहुंचे वहां पे कैपिटल हिल में और जबरदस्ती अंदर घुसने लगे। पांच लोग की मौत हुई है, बावन लोग को अरेस्ट किया गया है। This is basically an assault on democracy, mob violence, anarchy, इस तरीके की बातें कही जा रही। इवन जो मेजर रिपब्लिकन लीडर्स हैं जैसे मिच मैककॉनल जो कि सेनेट में मेजॉरिटी लीडर हैं रिपब्लिकन पार्टी के हैं, उन्होंने तक ने इस इवेंट को क्रिटिसाइज किया है। हर चीज मैंने आपको इस पर्टिकुलर वीडियो में समझा रखी है, तो एक बार इस वीडियो को देखिए जाके। तो भाई यहाँ पे ट्विटर इंक ने फ्राइडे को बोला है कि ये परमानेंटली सस्पेंड कर रहे हैं यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के अकाउंट को। क्यों? क्योंकि इनको डर है कि आगे आने वाले समय में हो सकता है डोनाल्ड ट्रंप अपने अकाउंट में कुछ ऐसे पोस्ट और डालें जिसके चलते वायलेंस बढ़ सकता है। डोनाल्ड ट्रंप का वो अकाउंट जिसको यहाँ पे सस्पेंड किया गया है उसके 88 मिलियन फॉलोअर्स थे। कहीं ना कहीं यहाँ पे social media companies global leaders के अकाउंट्स को बहुत इंपॉर्टेंस देती हैं। कहीं ना कहीं पास्ट में खुद ट्विटर ने डोनाल्ड ट्रंप के अकाउंट को बहुत इंपॉर्टेंस दी है, लेकिन यहां पे उसको परमानेंटली सस्पेंड कर दिया गया है। और भी बहुत सी सोशल मीडिया कंपनीज हैं जैसे कि फेसबुक और इंस्टाग्राम, जिन्होंने रिसेंटली डोनाल्ड ट्रंप के अकाउंट को अटैक किया है। फेसबुक ने भी कुछ समय पे डोनाल्ड ट्रंप के अकाउंट को इनएक्टिव कर दिया था। ये जो रिपब्लिकन प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप, 20 जनवरी को ये ताकत किसको दे देंगे? ये दे देंगे भाई जो बाइडन को। ठीक है भाई, तो ये एक बेसिकली न्यूज है कि परमानेंटली ब्लॉक कर दिया गया है ट्रंप का अकाउंट। इससे पहले ट्विटर और फेसबुक जैसी कंपनीज ने ट्रंप के अकाउंट को काफी स्पेशल प्रिविलेज दी थी। ट्रंप की ऐसी बहुत सारी ट्वीट्स जो कि इन कंपनीज की पॉलिसी गाइडलाइंस को वायलेट करती थी, उसके बावजूद भी ट्रंप की उन ट्वीट्स को डिलीट नहीं किया जाता था। अभी भी डोनाल्ड ट्रंप के पास दो ट्विटर हैंडल्स जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है उनका एक्सेस है, एक है व्हाइट हाउस और एक है पोटस। ऑब्वियस सी बात है ये व्हाइट हाउस और पोटस वाले जो ट्विटर अकाउंट्स हैं इनका एक्सेस जो बाइडन के पास चला जाएगा। Once Joe Biden takes over the charge of president on twenty of January. अभी के लिए डोनाल्ड ट्रंप के हाथ में, डोनाल्ड ट्रंप के पास जो ट्विटर अकाउंट था वो चला गया है। यहाँ पे एक आवाज और उठी कि मान लीजिए डोनाल्ड ट्रंप कोई नया ट्विटर अकाउंट बनाते हैं, तो ट्विटर के स्पोक्स पर्सन ने यह बोला कि डोनाल्ड ट्रंप को बैन किया गया ट्विटर से, तो अगर वो कोई नया ट्विटर अकाउंट बनाते हैं तो उसको भी बैन किया जा सकता है। तो एक और न्यूज़ है जनरल स्टडीज पेपर वन में, करंट इवेंट्स ऑफ नेशनल और इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस में ये चीज़ आपको काम आएगी। Thank you for watching friends, I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो पे लाइक और कमेंट जरूर करिएगा। Have a great day, good bye.